त्रिपुरा में उग्रवादियों के हमले में पानीपत का जवान शहीद, आज रात को उनका पार्थिव शरीर दिल्ली पहुंचेगा। त्रिपुरा में हरियाणा का लाल शहीद हो गया है। त्रिपुरा में भारत बांग्लादेश अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास उग्रवादियों के हमले में बीएसएफ के दो जवान शहीद हुए हैं। शहीद होने वाले जवानों में एक पानीपत के इसराना ब्लॉक के गांव अहर के छप्पन वर्षीय जवान भूरू सिंह तथा दूसरा जवान कांस्टेबल राजकुमार शहीद हुए हैं। शहीद भूरू सिंह मंगलवार सुबह साढ़े छह बजे गश्त पर निकले थे। बीएसएफ के जवानों पर उग्रवादी संगठन National Liberation Front of Tripura के उग्रवादियों ने घात लगाकर हमला कर दिया। भूरू सिंह बीएसएफ में सब इंस्पेक्टर के पद पर तैनात थे। शहीद भूरू सिंह की पत्नी का निधन हो चुका है। गुरुवार को शहीद का पार्थिव शरीर पैतृक गांव लाया जाएगा। आज रात दिल्ली पहुंचेगा उनका पार्थिव शरीर, जहां उनका राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा। बता दें कि पानीपत के अहर गांव के भूरू सिंह त्रिपुरा में पेट्रोलिंग करते हुए उग्रवादियों से लोहा लेते हुए शहीद हो गए। भूरू सिंह बीएसएफ में एसआई के पद पर नियुक्त थे। रोजाना की तरह सब इंस्पेक्टर भूरू सिंह का दल सीमा पर बाड़ लगाने की जांच के लिए निकला था। इस दौरान उग्रवादी समूह ने हमला कर दिया। भूरू सिंह के दो बेटे हैं, एक बेटा सुमित खैंची व पुत्र वधु प्रिंकल जम्मू में सब इंस्पेक्टर हैं। दूसरा बेटा रविंद्र टेक्निकल इंजीनियर है। शहीद भूरू सिंह की पत्नी नन्ही देवी की पांच साल पहले बीमारी के कारण मृत्यु हो चुकी है। शहीद भूरू सिंह का पार्थिव शरीर बुधवार की रात दिल्ली पहुंच जाएगा। वीरवार दोपहर को पैतृक गांव अहर में ही राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।